बॉल्यूड में जब कभी भी नेपो किट्स किसी बड़ी बड़ी पार्टियों में नजर आने लगे नशे में नजर आने लगे और इनके कदम जो लड़ खड़ाते वे नजर आए अपनी गाड़ी में ये ढंक से बैट ना पाएं तो आप समझ लिए कि बॉल्यूड में बस क आपको थोड़ा सा नशा करना है ताकि आपके बारे में मीडिया में लगातार चर्चाव होती रहे और ये चर्चा रुकनी नहीं चाहिए और बॉल्यूड में ऐसा ही होता है अब जो अजय देवगन की बेटी है न्यासा ये एक पार्टी से निकल रही है काफी नशे में न रही है क्योंकि नशा इसकदर चड़ा हुआ है कि हर जगर नशा ही नशा दिखाई पड़ रहा है अब लोग यह कह रहे हैं कि बाप ही नशा बेच रहा है इस देश को कैंसर बेच रहा है गुटका बेच रहा है जो खुद नशेडी है उसकी बेटी नशेडी नहीं होगी त लेकर उसके बाद भी यह नहीं रुपते हैं क्योंकि इनका एक ही धन्दा है एक ही धर्म है मनी भाई मनी भाई है तो सब कुछ है बाकी इन्हें किसी बातों से कुछ फरक नहीं पड़ता है अजय देवगर ने भी जिस तरह से थैंक गॉड जो आई थी फिल्म उसमें किस तरह से हिंदू इसम का मजाग उड़ाया गया था अजय देव में कुछ फरक नहीं पड़ता क्योंकि अगली फिल्म भोला आ रही है तो उसमें थोड़ा तारीफ कर देंगे तो सब कुछ सेटल हो जाएगा तो ऐसे ही चलता है यह जानते हैं कि जंता कुछ समय के बाद चीजों क भूल जाती है तो भाईया करते रहो कुछ फरक नहीं पड़ता पैसे आना जरूरी है किसे ने कहा कि यह लड़की आज नशेडी बनी हुए कल को बहुत बड़ी स्टार बनेगी और हमारे देश में ऐसे बहुत सारे अंदभक्त हैं जो इस तरह के नशेडियों को अपना देखो यह भी रातो रात इसके बारे में मीडिया में खबर चलती रहेगी तो देखें यह तो खैर आर्यन खान हो या अजय देवगन की बेटी हो यह इनकी अपनी लाइफ है जब इनके माबाग को प्रॉबलम नहीं होनी चीए प्रॉबलम वहां पर होती है जब इन जैसे नशा करने वाले लोगों को इस देश के कई लोग अंधभक्ती में इतना फॉलो कर लेते हैं कि उन्हें लगता है कि यह जो कर रहे हैं यह बहुत ही माहान काम कर रहे हैं समाज के लिए काम कर रहे हैं तो वो भी नशा करना शुरू कर देते हैं और ऐसे कई लोग नशे के च अच्छा तो नहीं करते बलकि सिर्फ एक बोज बनकर रह जाते हैं और इनके परिवार वाले उसी बोज को ढोते रहते हैं पूरी जिंदगी जिसको ढोते ढोते उनका जो कमर है वो तूट कर तितर बितर हो जाता है तो यह ऐसे लोगों को फॉलो करने से बेतर है कि यह सारे अच्छे लोग हैं जिनको आप फॉलो कर सकते हों